नमस्कार मैं प्रग्या धरदर तीस खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुक खबरों को किंद सरकार की देश भर में सरकारी अधिकारियों की मदद से विक्सित भारत संकल्प यात्रा निकालने की योजना कुछ राजियों में खटाई में पड़ गई है साल 2023 में चरनाई सूपर किंग्स को पांचवी बार IPL का खिताब जिताने वाले MS धोनी नए सीजन में खेलेंगे या नहीं इस पात का संकेत उन्होंने एक कारिक्रम के दौरान दिया कारिक्रम के दौरान धोनी को एक आंकर ने पुरू क्रिकेटर के रूप में संबोधित किया तो धोनी ने उन्हें टोकते वे कहा है कि उन्होंने केवल अंतराश्ट्रे क्रिकेट से सन्यास लिया है भारती वायू सेना की गोशना ने उसको अपनी रफ्तार बढ़ाने पर मजबूर कर दिया है दरसल भारती वायू सेना ने अपनी अगली योजना के बारे में बताया है कि वह और अधिक फाइटर जेट्स और लाइट कॉम्बैट हेलिकॉप्टर खरीदना चाहती है साथी सुखोई तीस को भी अधितरन बनाना चाहती है अपग्रेड करना चाहती है बिलियन डॉलर का कॉंट्राक्ट है श्रिल गेम्स के 37 संसकरन का आगाज आस्ते हुड़ा है ये गेम्स गोवा में 26 ऑक्टूबर से 9 नौमबर तक खेले जाएंगे गोवा पहली बार नेशनल गे ये खेल गोवा के 5 सहर में खेले जाएंगे जिसमें मापुसा, मढगाउं, पंची, पोंडा और वास को शामिल है वहीं गोल्फ और साइक्लिंग प्रतियों गिताय नई दिल्ली में आयजिन की जाएंगी भारत ने फ्यूल सेक्टर में एक बड़ी कामियाबी हासल की है ओय इतिहासिक मौका है जहां भारत दुनिया का चौथा देश इसका उत्पादन करेगा भारत में पारादीप और पानीपत में इसका उत्पादन शुरू हो गया है भारत में इंडियन ओयल ने पहली बार रिफरेंस गैसोलीन और डीजल इंधन का सफलता पुर्वक उत्पाद पंडूब में ग्रफताद किया गया था यह इतालवी छोटी स्टिल्थ पंडूब भी यो यू टू आइटू की देखडेक के लिए एक कत्री फर्म के साथ काम कर रहे थे देश भर में डेंगू के मामने लगातार बढ़ते जा रहे हैं उत्तर प्रदीश पिहार हिमाज और प्रदीश में डेंगू से एक होडा मचा हुआ लोग परिशान हैं और डेंगू से रजात के लिए नए नए उपायत कर रहे हैं कोई प्लेटलिट्स प्रहाने में लगा हुआ तो कोई बकरी का दूद पी रहा तो कोई पपीते के पत्ते कोई करवी गोरियां खाड़ा है य प्रिश्पर में प्याज की खुद्रा कीमत में एक सप्ता में ही 7 रुपे प्रती किलोग्राम की बढ़ोतरी ने सरकार के कान खड़े कर दी है पिछले एक सप्ता से प्याज की कीमत लगातार बढ़ रही है एक सप्ता पहले जहां खुद्रा मार्केट में 35 रुपे प्रती क पिछले साल से कतर में हिरासत में रहे आठ पुर्व भारती नौ सेना कर्मियों की मौत की सजा सुनाई गई इसके बाद वरिष्ट निता कपिल सिब्बल ने गुड़ोबार को प्रधान मंतरी रणिंद्र मोदी से हस्तचेप की मांग करते वे कहा कि सरकार को उनकी रिहाई के के लिए सभी विकलत तलाशने चाहिए कपिल सिब्बल ने अपने एक्स पर लिखा हमारे विश्व गुड़ू पी एम मोदी को हसचेप करना चाहिए कतर की एक अधालत ने आठ भारतीय पुर्वसेना अधिकारियों क्यो मौत की सजा सुना दी ना रोपो पर जवाब दे ठ खड़ाया गया है जहने कतर के अधिकारियों ने स्थार्वजनिक भी नहीं किया हमारी सरकार कुन की रिहाई के लिए सभी विकलत तलाशने चाहिए अमेरिका के दिगज शीप निर्माता कंपनी AMD भारत में दुनिया का सबसे वड़ा चिप डिजाइन केंदर बना रही है गुड़ुवार को केंदर एलक्ट्रोनिक्स और सूशना प्रोदी की मंतरी अस्विनी वैशनर में ट्वीट कर बताया कि बेंगलु में कंपनी को टेक अधन के अवशकता होती है संसाथन नहीं होंगे तो खिलारी कैसे निकरेंगे पछले 15 साल में केंदर सरकार ने खेल का बजट घटा दिया है तुलना अगर चीन से करते हैं तो उलम्पिक में उनकी पदक ताली का भी देखी जानी चाहिए बसेरा गाउं में कबड़िक खिल और बायो मिथिन की खपत वर्ष 2030 तक 20% बढ़ाने से भारत को अपने तरली कृत प्राकृतिक गैस के आयाद बिल में वितवर्ष 2024 पचिस से 2029 तीस के बीच 29 अरब अमेर की डॉलर की कमी करने में मदद मल सकती है एक नई रिपोर्ट में दावा किया गया है इस्ट्यूट प्रिधान मंत्री जस्टिन टुडो की नाक तले एक बार फिर भारत विरोधी गिरौनी कारवाई को अंजाम दिया गया यहां खालिस्तान समर्थकों ने उटावा में देशरा परववाई दिन तिरंगे में लिप्टे प्रिधान मंत्री नरिंद्र मोधी वा भारतिय दूदावास के अधिकारियों के पुत्ले चलाएं इन्हें चलाते समय खालस्तानी भारत और हिंदु विरोधी नारे भी लगा रहे थे इस घटना के बाद से कनाड़ा के प्रधान मंत्री परदस्त प्रगती करने वाले देशों के साथ प्रतिसफरता करना चाहता है तो युवाओं को सप्ता में सतर घंटे काम करना पड़ेगा मोर्ती तीन वर्न चार कैपिटल के पॉड़कास्ट रिकॉर्ड के पहले एपिसोड में दिखाई दिये हैं जिसे आज यूटूब प प्रियंका गांधी ने एक्सपर पोस्ट किया गाजा में साथ हजार मनुश्यों के हत्या के बाद भी रक्त पात और हिंसा का दौर थमाने ही इन साथ हजार लोगों में से तीन हजार मासूम बच्चे थे केंद सरकार की देश भर में सरकारी अधिकारियों की मदस्ते विक्सत भारत संकल पियात्रा निकालनी की यूजना कुछ राजियों में खटाई में पड़ गई है दरसल जन पांच राजियों में चल दी विधान सबाद चनाव होने है भाहियात्रा निकालने पर रोक लगा बता दे कि स्यात्रा के थे सरकारी अधिकारियों को हर जिले में रत प्रभारी बनाया गया है जिसे लेकर वपक्च सरकार पर हमला वढ़ है और किन्द सरकार पर सरकारी मश्रूरी का दुरूपयों करने का आरूप लगा रहा है असम के मुख्यमंतर हिमंत बिस्वा सर्मा 36 गर में अकवरवारे बयान को लेकर बूड़े फस गया है उनके इस बयान के मदेनजर चिनाव आयोग ने उनके खिलाफ कारण बताव नोटस जारी किया है 36 गर में एक चिनावी सभा को संबोधित करते वे हिमंत बिस्वा सर्मा ने भूपेश पगेल की सिरकार पर आरूप लगाया कि कॉंग्रस ने 36 गर में सनातन धर्म को कमजोर कर राजी में धर्म पड़िवर्तन का बाजार खोल दिया है वही गरुबार को चिनाव आयोग ने राजस्थान के दौसा में अपने भार्षन के दौरान कति चिनाव आचार सहंता के उलंगर पर वर्ष्ट कॉंग्रस नेता प्रियंका गांधी बादरा को भी कारण बताव नोटस दिया है मनिपूर के सांतिपूर इलाकों में इंटरेनेट सिवाओं की ततकाल बहाली की मांग को लेकर All Naga Students Association मनिपूर के धरने के कारण राजे के नगा बसाहट वाले इलाकों में सरकारी कारयाने मंगलवार से काम नहीं कर पार है इस महीने यह दूसरी बार है जब छात्रों ने राजे में मोवाईल इंटरेनेट सुवाओं पर जारी पुर्ण प्रतिवन का विरूट किया है वल्ड कप के आंकरों से पता चलता है कि 2022 में भारत में युवा बिरूसगारी दर 23.22 प्रतिशत थी जो इसके परोसी देश पाकस्तान 11.3 प्रतिशत पांग्रा देश 12.9 प्रतिशत और भुटा 14.4 प्रतिशत से अधिक थी रिपोर्ट के मताविक उसी साल चीन में विरूसगारी दर 13.2 प्रतिशत सीरिया में 22.1 प्रतिशत इंडोनेशिया में 13.7 प्रतिशत विहतना में 7.4 प्रतिशत दक्षिन कोडिया में 6.9 प्रतिशत और सिंगापुर में 6.1 प्रतिशत रही यह रेटा अंटरास्ट्री है स् एक रिपोर्ट में पता चला है कि 2021 में ICD देशों की नागरिकता हासल करने में सबसे अधिक संख्या भारतियों की थी ICD के रिपोर्ट के नुसार वर्स 2021 में लगबग एक लाग भारती अमेरिकी और अस्ट्रेलिया और अक्राडा के नागरिक बढ़े तो देश से प्रवाश करने वाले लोगों के लिए सबसे लोगप्रिय गंतावे हैं इसके अलाबा 11,000 से अधिक भारतिया उनाइटेड किंग्रम का पास्पोर्ट हासल करने में सफल रहे भारती रिजर्व बैंक ने गुरुवार को बैंकों के लिए वीतिय सेवाओं की आउट्सोर्सिंग्स जोले देशान नरदेशों का नया ड्राफ्ट चारी किया है इस ड्राफ्ट के मताबिक RBI के दारे में आने वाले बैंक को और VTS अंस्थानों के लोन रिकवरी एजेंट अब करसदार को शाम 7 बजे के बाद और सुबह 8 बजे से पहरे संपर्क नहीं कर सकेंगे इस ड्राफ्ट पर ड्रिजब बैंक ने सभी भागिदारों से 28 नवंबर तक राय मांगी है ड्राफ्ट में यह भी कहा गया है कि बैंक NBFC मैनेजमेंट से जोले मुख्य फैसलों पॉलिसी तयार करने और लोन मंजूरी जैसे फैसलों के लिए आउटसोर्सिंग सेवा का इस शुक्रवार सुभा करीब तीन दसम्रों दो तीन बज़े गिरिफतार किया गया गिरिफतारी से पहले मलिक ने कहा था कि मैं एक गंभीर साजिस का शिकार हूँ मैं यही कह समता हूँ सनिवार रात को इस साल का दूसरा चंदर गरहन देखने को मिलेगा यह इस साल का आखरी चंदर गरहन है सनिवार 28 ओक्टूबर को भारत में गरहन की शिरवात रात में एक बचकर पांच मिनट से होगी चंदर गरहन रात दो बचकर 24 मिनट तक लालेगा ऐसे में ये ग्रहन एक गंटा उननस मिनट चलेगा 28-29 अक्टूबर की रात में लगने जा रहा है ये चंद्र ग्रहन आंसीकों का पिछले सब्ता हुए सुरे ग्रहन के 14 दिनों बाद ये चंद्र ग्रहन होने जा रहा है पाकस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहा गड़ोबार प्रात आठ बजे के बाद से पाकस्तानी रेंजर्स ने बिना कसी उकसावे के अरणिया सेक्टर में फारिंग शुरू कर दी हालाकर स्पाक सिना की इस नापाक हरकत का सीमा सुरक्षाबन ने भी मूतोर ज जीतर ना मां जी ने नितीश शरकार पर हमला बोला है जीतर ना मां जी ने सुक्रवार को अपने आकस हैंडर से लिखा बिहार के प्रहे लिखाए युवा मजदूरी करें दूसरे राजियों में और बिहारी जियो इन्फो कॉम लिम्टेड अब जियो स्पेस फाइवर नाम के एक नई टेकनलोजी लेकर आया है यह सितिराइट बेस्ट गीगा फाइवर टेकनलोजी है जो उन दिर्गमिलाकों में भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कराएगी जहां फाइवर के वर से ब्रॉडबै करेक्टिविटी पहुंचाना मुस्किल भड़ा काम है जियो की यह नई सर्विस पूरे देश में अत्याधिक के पायत पर उपलब्द होगे शिक्रुवार को कम्प्री ने नई दिल्ली के प्रगती मैदान में चल रही इंडिया मोबाइल कॉंग्रस में जियो स्पेस फाइ बुजर्गों को भेजा गया है उनके चहरे पर खुशी का भाव साब चलक रहा था तिल्ली से ट्रेड में बुजर्गों की रवानगी से पहले एक कारिक्रम आउजित किया गया था जिसमें उपस्तित तिल्ली सरकार की मंतरी आतीशी नहीं कहा कि दिल्ली के अलग-अलग हि परदा में स्वन पदक जीता मानोने फाइनल में सिंगापुर की अलीम नूर साइधा को हडाकर गोल्ड मेडल अपने नाम किया है भारत के लिए यह उनीस्वा गोल्ड मेडल इसके अलावा पांचवे दिन का दूसरा गोल्ड मेडल रमन सर्माने भारत की जोली में डाला है देशरे को खत्म हुए तीन दिन गुजर चुके हैं लेकिन पटना विधान मंडल सचीवाले की कर्मियों की छुटियां अभी तक खत्म नहीं हुई है अभी भी आदे से ज़्यादा अधिकारी और कर्मी ड्यूटी पर नहीं लोटे हैं सचीवाली किया पोल तब खुल गई जब मुखे मंतरी नितीश कुमार सुभा सुभा फिर से निरिक्षन के लिए सचीवाले पहुँच गए बता जा रहा है कि निरिक्षन के दौरान कई विभागों की कुर्शियां खाली थी जिसको लेकर मुखे मंतरी बेहद नाराज हुए इस दौरान जो दिकारी और कर्मी आपके छेत में प्रम उक्परेटर नस्थल कौन से हैं अपना जवाब हमें हमारी कॉमेंट सेक्षन में लिकर जरूर बताएं आज कली इतना ही धन्यवाद